नमस्कार। आज हम Alexander Pope की कविता An Essay on Man को Hindi में पढ़ेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। Know then thyself, presume not God to scan. The proper study of mankind is man. Know then thyself, अपने आप को जानने का प्रयास करो। Presume not God to scan, presume not कल्पना मत करो, प्रयास मत करो, कोशिश मत करो। To scan, God to scan, ईश्वर को स्कैन करने का, ईश्वर को जज करने का, ईश्वर के बारे में अपनी राय देने का प्रयास मत करो। The proper study of mankind is man. Proper study जो उचित है, मनुष्य के अध्ययन के लिए जो उचित है, the proper study of mankind is man, तो वो मनुष्य ही है। यानी कि मनुष्य केवल मानवता के बारे में अध्ययन कर सकता है, उसके बारे में अपनी राय दे सकता है, किंतु ईश्वर के बारे में राय देने का उसके पास कोई अधिकार नहीं है। ये उसकी ताकत नहीं है, उसके अंदर ये कुव्वत नहीं है, उसके अंदर ये शक्ति नहीं है, और ना उसके अंदर इतना इंटेलेक्ट है, उसकी इतनी बौद्धिक क्षमता नहीं है कि वो ईश्वर को स्कैन कर सके, ईश्वर के बारे में अपनी राय व्यक्त कर सके। Placed on this isthmus of a middle state, a being darkly wise and rudely great. Placed on this isthmus of a middle state. Placed means रखा गया है। On this isthmus, isthmus linking, uh, place यानी जोड़ने वाला स्थान, मिडिल बीच का, यानी जो दो चीज़ों को जोड़ता है वो इस्थमस होता है। जनरली जो ये एक, अ, भूगोल की शब्दावली का में से लिया गया इस्थमस जो शब्द है, भूगोल में प्रयुक्त होता है। इसको जल डमरू मध्य बोलते हैं। दो समुद्रों को या दो महासागरों को जो, अ, स्थान मिलाता है उसको इस्थमस बोलते हैं, जल डमरू मध्य। तो जो मनुष्य की स्थिति है, मनुष्य की जो सिचुएशन है, वो भी, अ, उस इस्थमस की तरह ही है। वो एक बीच की पोजीशन में रखा हुआ है, यानी ईश्वर या देवता, डिविनिटी, दैवीयता, और दूसरी तरफ है बीस्ट, अ, यानी कि जानवर। जानवर और देवता के बीच में मनुष्य की लोकेशन है, मनुष्य बीच की स्थिति में रखा गया है। A being darkly wise and rudely great. A being एक ऐसा प्राणी, मनुष्य एक ऐसा प्राणी है डार्कली वाइज, जो कि वाइज है, बुद्धिमान है, लेकिन डार्कली अज्ञानतापूर्ण है। डार्क अज्ञानता का अंधेरा होता है, जो इग्नोरेंट हैं, जो अज्ञानी हैं, उनको कहा जाता है कि वो अंधेरे में हैं, dark, they are in the darkness, वो अंधेरे में हैं। दूसरी तरफ जो वाइज हैं, जिनके पास ज्ञान है, उनको कहा जाता है एनलाइटेंड, यानी कि उनको ज्ञान का प्रकाश मिल चुका है। लेकिन जो मनुष्य है उसको, उसके पास ज्ञान का प्रकाश है, फिर भी वो अज्ञानी है। कहने का तात्पर्य ये है कि बहुत सारे जीवन के क्षेत्र ऐसे हैं जिनमें हमें बहुत ज्ञान प्राप्त है, लेकिन फिर भी कुछ रहस्य ऐसे हैं, कुछ कोने ज्ञान के ऐसे हैं जहाँ तक मनुष्य अभी न पहुँचा है और न पहुँच पाएगा। उसके लिए उन रहस्यों को जानना असंभव है, उन ज्ञान के उन कोनों तक पहुँचना असंभव है। तो मनुष्य की जो पोजीशन है वो डार्कली वाइज है, वो, वो ज्ञानी भी है लेकिन अज्ञानी भी है। एंड र्यूडली ग्रेट, र्यूड उनको बोला जाता है जो सभ्य नहीं है, जो कि असभ्य हैं, वो र्यूड कहलाते हैं। ग्रेट महान लोग, यानी जो कि असभ्य हो चुके हैं, जिन्होंने सभ्यता प्राप्त कर ली है, जो सभ्य बन चुके हैं। लेकिन मनुष्य र्यूड भी है और ग्रेट भी है, वो सभ्यता की पराकाष्ठा पर पहुँच चुका है, बहुत प्रगति की है सभी सभ्यताओं ने, चाहे वो यूरोप की सभ्यताएँ हों या इधर ईस्ट की, पूर्व की सभ्यताएँ हों, सभी सभ्यताओं ने बहुत तरक्की कर ली है, बहुत प्रोग्रेस कर ली है। फिर भी वो र्यूड हैं, असभ्य हैं। आप देखते होंगे सारे दिन न्यूज़ में आता है, न्यूज़पेपर्स में आता है, हमारी असभ्यता की कहानियाँ अखबारों में छपती हैं, न्यूज़ में आती हैं। तो मनुष्य सभ्य हो चुका है फिर भी असभ्य है, उसके अंदर का की जो र्यूडनेस है वो नहीं जाती। इतनी सभ्यता प्राप्त करने के बाद, सभ्यताओं में इतनी तरक्की करने के बाद भी उसके अंदर की र्यूडनेस नहीं जाती, उसके अंदर की असभ्यता नहीं जाती। आज भी वो र्यूड है, र्यूडली ग्रेट है। ग्रेट तो बन गया है, महान बन गया है, बहुत वैज्ञानिक प्रगति उसने कर ली है, लेकिन अभी भी वो र्यूड है।
With too much knowledge for the sceptic side, with too much weakness for the Stoic's pride. With too much knowledge, बहुत ज्ञान प्राप्त कर लिया है मनुष्य ने। फॉर द सेप्टिक साइड, बाप इसके बाद भी वो सेप्टिक है। सेप्टिक जो डाउटफुल होते हैं, शंकालु होते हैं। सेप्टिसिज्म एक फिलॉसफी भी है जो ये कहती है कि हम कुछ भी निश्चित रूप से नहीं कह सकते, कुछ भी निश्चित रूप से नहीं जान सकते, इस संसार के बारे में कुछ भी निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता। तो ये एक फिलॉसफी है और ये सही भी है कि क्योंकि इतनी सारा ज्ञान प्राप्त करने के बाद भी हम कुछ भी निश्चित रूप से नहीं कह सकते इस ब्रह्मांड के बारे में, विज्ञान के बारे में। आ, कितनी मेडिकल साइंस ने कितनी तरक्की कर ली है, फिर भी कुछ बीमारियाँ हैं जिनका कभी हम इलाज नहीं कर पाते। तो आज भी हम सेप्टिक हैं, डाउटफुल हैं, हमारे अंदर शंकाएँ हैं। इतना ज्ञान प्राप्त करने के बाद भी हम सेप्टिक हैं, शंकालु हैं। With too much weakness for the Stoics pride. Stoic ये भी यूनान की एक फिलॉसफी है। स्टोइक्स का मानना था कि मनुष्य को सुख और दुख में समान भाव रखना चाहिए। यदि सुख मिले, खुशी मिले तो बहुत खुश नहीं होना चाहिए और दुख मिले तो दुखी नहीं होना चाहिए। तो ये इसके लिए बहुत मजबूती चाहिए चरित्र की, हृदय की। तो मनुष्य स्टोइक बन के मनुष्य को इस बात का गर्व है कि वो स्टोइक है, लेकिन फिर भी उसके अंदर बहुत सारी कमजोरियाँ हैं, बहुत सारी वीकनेसेस हैं। He hangs between in doubt to act or rest, in doubt to deem himself a god or beast. He hangs between, वो बीच में लटका हुआ है। In doubt to act or rest, वो हमेशा इस शंका में रहता है, इस कंफ्यूजन में रहता है कि वो कार्य करे या आराम करे। In doubt to deem himself a god or beast, हमेशा उसको ये शंका रहती है कि वो अपने आप को देवता माने, भगवान माने और बीस्ट या जानवर माने, क्योंकि दोनों ही प्रवृत्तियाँ उसके अंदर हैं। हमारा एक भाग, एक आस्पेक्ट डिविनिटी है, दूसरा बीस्टलीनेस है। तो मनुष्य हमेशा इस कंफ्यूजन में रहता है, इस शंका में रहता है कि वो अपने आप को भगवान माने या फिर जानवर माने, अच्छे काम करे या बुरे काम करे। अच्छे काम करना थोड़ा मुश्किल होता है और बुराई की तरफ मनुष्य आसानी से खिंच जाता है। तो हमेशा इस शंका में रहता है कि वो क्या करे और कार्य करे या आराम करे, टू एक्ट और टू रेस्ट। और दूसरा deem himself, deem means to consider, अपने आप को मानना कि वो अपने आप को देवता माने या जानवर माने। In doubt his mind और बॉडी टू प्रेफर, वो इस शंका में रहता है कि माइंड यानी मस्तिष्क को ज़्यादा महत्व दे या बॉडी को, अपने शरीर को ज़्यादा महत्व दे या अपने माइंड को। माइंड का मतलब यहाँ पर होता है आप आध्यात्मिकता, बौद्धिकता। एक तो बौद्धिकता होती है, यानी कि आप आध्यात्म की ओर जा सकते हैं, आप इंटेलेक्चुअली अपने आप को ऊपर उठा सकते हैं, बौद्धिक रूप से आप ऊपर उठा सकते हैं। दूसरा बॉडी, बॉडी का मतलब होता है संसार की जितनी भी विलासिता की वस्तुएं हैं उनका आनंद लेना। तो आप अच्छा खाना पीना मज़े करना इस ओर जाएं या फिर अपनी बौद्धिक क्षमताओं का विकास करें। हमेशा मनुष्य को ये शंका रहती है क्योंकि आ, सभी सभ्यताओं में अलग-अलग प्रकार की फिलॉसफीज़ हैं, अलग-अलग प्रकार के दर्शन हैं। अब आ, आप यदि यूनान का उदाहरण लें तो वहाँ पर एपिक्यूरियन फिलॉसफी है जो कि ये कहती है कि भाई खाओ पियो और मज़े करो, चार दिन की ज़िंदगी है, इसके मज़े लो। भारत में भी चारवाक दर्शन है जो ये कहता है कि खाओ पियो मज़े करो, उधार लेकर घी पियो, चारवाक ने कहा है। दूसरी तरफ यदि हमारे यहाँ देखा जाए तो गौतम बुद्ध ने जो दर्शन दिया है, अस्तेय, चोरी मत करो, अपरिग्रह, वस्तुओं का संग्रहण मत करो, अपना जीवन दूसरों की सेवा में लगाओ, समाज की सेवा में लगाओ, अपने आराम का परित्याग करो और समाज की सेवा करो, दीन दुखियों की सेवा करो। तो ये <clears throat> स्पिरिचुअल परस्यूट्स होते हैं, आध्यात्मिकता होती है, बौद्धिकता होती है। तो मनुष्य हमेशा इस कन्फ्यूज़न में रहता है कि वो किस चीज़ को महत्व दे, his mind और बॉडी टू प्रेफर। आध्यात्मिकता को महत्व दे, बौद्धिकता को महत्व दे या फिर सांसारिकता को महत्व दे, अपने अपने लिए जिए या दूसरों के लिए जिए, समाज के लिए जिए या स्वयं के लिए जिए। तो ये उसके अंदर हमेशा एक द्वंद्व युद्ध चलता रहता है। Born but to die and reasoning but to err. Born but to die, मनुष्य पैदा होता है मरने के लिए। हर व्यक्ति जो पैदा हुआ है, आया है सो जाएगा, अमर न जग में कोई, तो हर व्यक्ति मरने के लिए पैदा हुआ है। And reasoning but to err, reasoning यानी वो अपना, अपनी रीजनिंग लगाता है, बुद्धि लगाता है, लॉजिक लगाता है, उसके बावजूद वो गलतियाँ करता है। टू एर माने गलतियाँ करना, यानी इतना सोच विचार करता है पूरे जीवन कि ये करूँ कि न करूँ, उसके बाद इतना सोच विचार करने के बाद भी वो पूरे जीवन गलतियाँ करता है। Reasoning but to err. Alike in ignorance his reason such, whether he thinks too little or too much. Alike in ignorance, समान रूप से वो इग्नोरेंस अज्ञान, वो हमेशा अज्ञान में रहता है। His reason सच, उसका जो रीज़न है, उसका जो बौद्धिक क्षमता है, उसका जो माइंड है वो इस प्रकार का है, whether he thinks too little और टू मच, चाहे वो बहुत ज़्यादा सोचे या बहुत कम सोचे, whether he thinks too little और टू मच, चाहे वो बहुत कम सोचे चाहे बहुत ज़्यादा सोचे, his reason सच, उसका मस्तिष्क ऐसा है कि वो एलाइक इन इग्नोरेंस, हमेशा अज्ञान में ही रहता है। कम सोचे या ज़्यादा सोचे, वो हमेशा अज्ञान में ही रहता है। Chaos of thought and passion all confused, still by himself abused or disabused. Chaos of thought and passion. Chaos एक भ्रम की स्थिति होती है, डिसऑर्डर की स्थिति होती है, कंफ्यूजन की स्थिति होती है। कैओस जहाँ कुछ भी निश्चित नहीं होता, अव्यवस्था की स्थिति होती है। तो मनुष्य के अंदर हमेशा एक कंफ्यूजन की स्थिति रहती है, एक अव अव्यवस्था की स्थिति रहती है विचारों की, कि थॉट एंड पैशन। थॉट का मतलब यहाँ पर होता है उसकी, उसके दो एस्पेक्ट होते हैं। एक मनुष्य के दिमाग के या एक मनुष्य का जो व्यक्तित्व है उसके दो एस्पेक्ट होते हैं। एक तो थॉट यानी कि इंटेलेक्चुअल एस्पेक्ट होता है, उसका बौद्धिक एस्पेक्ट होता है, और दूसरा पैशन, एक उसका भावनात्मक पहलू होता है। मनुष्य का एक वैचारिक पहलू होता है थॉट मतलब वैचारिक पहलू, और पैशन यानी कि उसका भावनात्मक पहलू। ये दोनों ही पहलू उसे अपनी अपनी ओर खींचते हैं।
वैचारिक पहलू आ, उसकी लॉजिक, उसकी तार्किक शक्ति को डिनोट करता है। उसकी जो तार्किक शक्ति है वो वैचारिक पहलू है, तो वो सोच विचार कर काम करता है जब उसका माइंड काम कर रहा होता है, जब वो अपने दिमाग से काम लेता है। दूसरी तरफ पैशन जो होती हैं वो थोड़ी इलॉजिकल होती हैं, थोड़ी अतार्किक होती हैं भावनाएँ, क्योंकि वो वहाँ हृदय से वो गाइडेड होता है, उसका पथ प्रदर्शन जब उसका हृदय कर रहा होता है तो पैशन डोमिनेंट हो जाती हैं, उसकी भावनाएँ प्रधान हो जाती हैं। तो ये एक कंफ्यूजन हमेशा रहता है मनुष्य के दिमाग अंदर कि वो दिमाग की सुने या दिल की सुने, थॉट्स की सुने या पैशंस की सुने, विचारों की सुने या भावनाओं की सुने, ये कंफ्यूजन हमेशा रहता है उसके अंदर। Still by himself abused और डिसएब्यूज्ड, तो हर समय वो स्वयं के द्वारा एब्यूज्ड और डिसएब्यूज्ड, यानी उसका जो उपयोग दुरुपयोग, उसकी शारीरिक क्षमताओं का, बौद्धिक क्षमताओं का जो उपयोग होता है या दुरुपयोग होता है वो उसके स्वयं के द्वारा होता है। आप कह सकते हैं कि मनुष्य अपना भाग्य खुद लिखता है, वो अपने कर्मों के द्वारा, जैसा वो अपने दिल की सुने, दिमाग की सुने, जीवन में जो भी काम करता है उसके हिसाब से वो अपना भाग्य खुद ही लिखता है। स्टिल बाय हिमसेल्फ, है ना, हमेशा अपने द्वारा, एब्यूज्ड और डिसएब्यूज्ड, उसको उसका उपयोग किया जाता है या दुरुपयोग किया जाता है, उसकी शारीरिक या बौद्धिक क्षमताओं का उपयोग या दुरुपयोग किया जाता है उसके स्वयं के द्वारा। एक व्यक्ति जब पैदा होता है ना तो वो संत होता है और ना ही वो क्रिमिनल होता है, तो वो जो भी बनता है आगे जीवन में अपने कर्मों के द्वारा बनता है। तो उसने अपने आप को एक बौद्धिक व्यक्ति बनाया, एक संत बनाया या एक समाज सेवक बनाया, एक अच्छे व्यक्तित्व में अपने आप को ढाला, या फिर वो एक क्रिमिनल बन गया। तो ये उसके कर्मों के आधार पर है, उसने खुद ही अपने को एब्यूज किया है तो वो क्रिमिनल बन गया, डिसएब्यूज किया है तो वो क्रिमिनल बन गया। और अच्छे से अगर अपने आप को यूज़ किया, अपनी बौद्धिक क्षमताओं को और शारीरिक क्षमताओं को अगर अच्छे से उसने प्रयोग किया है तो वो एक बौद्धिक व्यक्तित्व बनेगा, एक अच्छा व्यक्ति बनेगा। Created half to rise and half to fall, great lord of all things yet a prey to all. Created half to rise and half to fall, मनुष्य को बनाया ही इस तरीके से गया है ईश्वर के द्वारा कि उसमें आधी क्षमता उठने की है और आधी क्षमता गिरने की है। वो अपनी बौद्धिक क्षमताओं को प्रयोग करके, अपनी शारीरिक क्षमताओं को प्रयोग करके ऊपर भी उठ सकता है और वो चाहे तो नीचे भी गिर सकता है। वो एक संत भी बन सकता है और वो एक क्रिमिनल भी बन सकता है, वो एक अपराधी भी बन सकता है।
Great lord of all things yet a prey to all. Great lord of all things, वो इस संसार की सभी वस्तुओं का स्वामी हैं। मनुष्य ने देखिए हवा में हवाई जहाज उड़ा लिए, उसका अधिकार कर लिया, हवा पर अधिकार कर लिया। समुद्र में जहाज चलाता है, शिप्स चलते हैं, कहाँ कौन सा समुद्र कितनी दूर है, मतलब पूरा उसे ज्ञान है, सारी चीज़ों का वो मालिक बन गया है। Yet a prey to all, फिर भी उन सारी चीज़ों का वो शिकार भी है। समुद्र के पूरा ज्ञान मनुष्य को है, लेकिन जब सुनामी आती है तो वो असहाय हो जाता है उसके सामने। जब कोई साइक्लोन आता है, तूफान आता है, तो वो उसके सामने असहाय हो जाता है। धरती का हमें पूरा ज्ञान है, कितनी लंबाई है, कितनी चौड़ाई है, कितनी गहराई है, कौन कौन सी परतें हैं धरती के अंदर, लेकिन जब अर्थक्वेक आता है, भूकंप आता है, तो मनुष्य असहाय हो जाता है उसके सामने। तो great lord of all things yet a prey to all, हर चीज़ का वो स्वामी बन गया है, मालिक बन गया है, लेकिन हर चीज़ का वो एक शिकार भी है, विक्टिम है। Sole जज of truth in endless error hurled. Sole जज ऑफ ट्रुथ, सोल मीन्स अकेला, जज मीन्स न्यायाधीश, ऑफ ट्रुथ सत्य का, वो सत्य का अकेला न्यायाधीश है, यानी वो मनुष्य से ऊपर तो कोई है ही नहीं, जितने भी जीवित प्राणी हैं उनमें सबसे ऊपर मनुष्य है, वही इस बात का दावा कर सकता है कि उसे सत्य का ज्ञान है। और कोई जानवर तो हाथी, घोड़े और शेर, जंगल का राजा है शेर भले ही, लेकिन वो ये दावा तो नहीं कर सकता कि उसे सत्य का ज्ञान है। सत्य का ज्ञान है ये दावा तो मनुष्य ही कर सकता है। सोल जज ऑफ ट्रुथ, मनुष्य अकेला सत्य का न्यायाधीश है, सत्य का ज्ञानी है। सत्य क्या है ये उसी को मालूम है। फिर भी इन एंडलेस एरर हर्ल्ड, वो जहां फेंका गया है, हर्ल्ड माने फेंका गया, एंडलेस एरर, एंडलेस जो कभी समाप्त नहीं होती, एरर गलतियां, यानी सत्य का ज्ञान उसको है लेकिन उसकी एरर्स भी कभी समाप्त नहीं होती, उसकी गलतियां कभी समाप्त नहीं होती। जहां वो है, जिस स्थिति में वो है, जीवन भर गलतियां करता है, हमेशा गलतियां करता है। The glory jest and riddle of the world, मनुष्य ग्लोरी संसार का वैभव है, संसार का गर्व है, यानी सर्वश्रेष्ठ प्राणी है वो इस संसार का।
जेस्ट, लेकिन एक मजाक है वो अपने आप में, क्योंकि आ, किसी चीज़ पर उसका वश नहीं चलता। सब सबका मालिक होते हुए भी किसी चीज़ पर उसका वश नहीं चलता, मृत्यु पर कभी उसका वश नहीं चलता। यूँ ही रोज़ाना ढेरों एक्सीडेंट होते हैं, तो वो एक मजाक है, भी है। यानी संसार का सर्वश्रेष्ठ प्राणी भी है, ग्लोरी भी है, इस संसार का वैभव भी है, लेकिन इस संसार का मजाक भी है। And riddle of the world, और इस दुनिया की सबसे बड़ी अबूझ पहेली भी है मनुष्य। मनुष्य को जानना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। उसका एक मनुष्य के अंदर क्या है उसको आप नहीं जान सकते। तो he is a riddle of the world, वो संसार की एक पहेली है। ये कविता हीरोइक कपलेट्स में लिखी गई है। देखिए ये सब कपलेट्स हैं, scan man, state, great, side, pride, rest, best, prefer, err, such, much, confused, abused, fall, all, hurled, world. तो मुझे उम्मीद है ये कविता आपको पसंद भी आई होगी और आपकी समझ में भी आई होगी। धन्यवाद।